हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे Vk special यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा Phonepe एप्लीकेशन में India post payment bank को कैसे लिंक करते हैं, Phonepe Account कैसे स्टार्ट करते हैं India post payment bank से। मैं आज की इस वीडियो पर आपको बताने वाला हूं। अगर आप भी Phonepe एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हो, Phonepe एप्लीकेशन से कहीं पर भी पेमेंट करना चाहते हो और अपने India post payment bank को लिंक करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। आज की इस वीडियो पर मैं आपको फुल डिटेल के साथ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो आज की इस वीडियो को आप आखिरी तक देखना। अगर आप इस चैनल में पहली बार आओ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलो आज की इस वीडियो को तो गाइस सर, आपको Phonepe एप्लीकेशन में सबसे पहले Phonepe एप्लीकेशन में अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपके पास Phonepe एप्लीकेशन नहीं है तो मैं आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उधर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। Phonepe एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। जैसे आप ओपन करोगे आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो आपको सिंपल से इधर पर क्लिक करना है और अपने मोबाइल नंबर को इंटर कर देना है। तो चलो हम अपने मोबाइल नंबर को इंटर कर देते हैं। जैसे आप अपने मोबाइल नंबर को इंटर करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा और आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसेस वाला, तो आपको क्लिक करना है। और जैसा आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो आपका इधर पर ओटीपी आ जाएगा, तो आपको ओटीपी इंटर करना, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आपको उसके इधर पर इंटर करना है। अगर आपके में ओटीपी नहीं आता और पासवर्ड वगैरह मांग रहा है तो आपको अदर लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ एक ऑप्शन आएगा लॉगिन विद ओटीपी, तो क्लिक कर देना। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको जो ओटीपी को इंटर कर देना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको अलाउ वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, परमिशन वगैरह दे देना है जो भी परमिशन वगैरह आपसे मांगी जाती है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा Phonepe एप्लीकेशन में और कुछ इस तरह से जो नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो आपको इसको बैक कर देना है। फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इधर पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा प्रोफाइल वाला, तो आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। और जैसा आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन में क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। इधर पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट का, तो आपको क्लिक करना है। और जैसे आप ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और इधर पर आपको देखना है आपका bank account India post payment bank. तो सिंपल सा आपको इधर पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करके करते रहना है और इधर पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा India post payment. तो आपको सिंपल सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना और ढूंढ लेना है। चलो हम इधर पर ढूंढ लेते हैं। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप इस चैनल में पहली बार आओ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसी देखने के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा। तो इधर पर हम फटाफट देख लेते हैं India post payment bank हमारा कहाँ पे है।
तो जैसा कि आप देख सकते हो हमको मिल चुका है India post payment bank. तो इधर पर हमें क्लिक कर देना आपको, और जैसे आप क्लिक करोगे तो कुछ लोडिंग्स होने वाली है। लोडिंग्स होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। India post payment bank के आपके पास जो भी डेबिट कार्ड है उस वाले डेबिट कार्ड के आपको छः अंक इधर पर डाल देना है। बैक साइड के पीछे के आपको छः अंक इधर पर डालना होगा और एक्सपायरी डेट आपको इधर पर इंटर कर देना है। तो चलो हम पूरी की पूरी डिटेल को इंटर कर देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो हमने डेबिट कार्ड के नंबर पूरे के पूरे डाल दिए हैं, छः अंक और एक्सपायरी डेट डाल दी है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा वेरीफाई वाला, तो आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा और इधर पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो आपको इधर पर इंटर कर देना है। उसके बाद आपको क्रिएट कर लेना है यूपीआई पिन को। तो इधर पर हम पूरी की पूरी डिटेल को इंटर कर देते हैं। उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा और आपका एक बार पिन फिर से मांगा जाएगा। तो आपने जो भी पिन बनाया वो पिन को आपको इंटर कर देना है। उसके बाद फिर आपको सबमिट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ लोडिंग्स वगैरह होने वाली है और उसके बाद आप जो है आपका यूपीआई पिन जो क्रिएट हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। उसके बाद आपको डन वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और आपको अपने बैंक अकाउंट के बैलेंस को कैसे चेक करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको सिंपल से चेक बैलेंस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, India post payment bank पे क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे आपका यूपीआई पिन आपने जो भी बनाया है वो आपसे मांगा जाएगा। यूपीआई पिन को जैसे आप इंटर कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की लोडिंग्स होगी। एंड ये पेटीएम का चेक करके बता दिया गया है, तो मैं India post payment bank का चेक करके आपको बताता हूँ। तो मैंने India post payment bank पे क्लिक कर दिया और आपको अपने यूपीआई पिन को इंटर कर देना है। जैसे यूपीआई पिन को इंटर करोगे आपके सामने कुछ लोडिंग्स होने वाली है और जैसा कि आप देख पाओगे तो इधर पर आपके लिए कुछ लोडिंग्स होगी, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ चुका है और हमारा बैंक बैलेंस अभी चेक करके नहीं बताया गया है। तो हमारा जो सर्वर थोड़ा बहुत डाउन है, इसके कारण हमारा बैंक बैलेंस चेक करके नहीं बताया गया है। तो कुछ इस तरह से आप अपने बैंक अकाउंट के बैलेंस को भी चेक कर पाओगे, आपका हो जाएगा। लेकिन मेरा सर्वर डाउन इसलिए चेक नहीं हो रहा है। तो कुछ इस तरह से आप फ़ोन पे को स्टार्ट कर सकते हो India post payment bank से। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर ना हो तो सब्सक्राइब करना। आज की वीडियो इतनी, thanks for watching, bye bye.